जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि वैशाख मास के शुक्ल पक्ष में प्रदोष व्रत कब किया जाएगा, त्रयोदशी तिथि कब से शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, प्रदोष काल क्या रहेगा, इस दिन व्रत में हमें क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, इस दिन कौन-कौन से कार्य है जो हमें करना चाहिए और कौन-कौन से बातों का हमें इस दिन विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो इस प्रकार के बहुत सारे महत्वपूर्ण बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। आप लोगों को प्रदोष व्रत से संबंधित संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं सभी महत्वपूर्ण बातें। तो सबसे पहले बता दूं कि प्रदोष व्रत जो है वो भगवान शिव को समर्पित है। प्रदोष व्रत करने से भगवान भोलेनाथ बहुत ही जल्द भक्तों के ऊपर प्रसन्न हो जाते हैं और भक्तों की सभी मनोकामनाओं को पूरी कर देते हैं। प्रदोष का जो व्रत है वो प्रत्येक व्रत शुभ फल देने वाला होता है। प्रदोष व्रत में शाम के समय में प्रदोष काल में भगवान शिव की विशेष पूजा याचना करना चाहिए। प्रदोष व्रत जो है वो हर महीने में दो बार आता है, एक शुक्ल पक्ष में, एक कृष्ण पक्ष में। दोनों ही प्रदोष व्रत का अपना अपना महात्म्य होता है। तो इस बार 2024 में वैशाख शुक्ल पक्ष में प्रदोष व्रत 20 मई को किया जाएगा। दिन है सोमवार। तो सोमवार के दिन पड़ने के कारण इस प्रदोष व्रत का और ज़्यादा महात्म्य बढ़ गया है, क्योंकि सोमवार का जो दिन होता है वो भगवान भोलेनाथ का होता है और सोमवार के दिन ये प्रदोष का व्रत पड़ा है, तो ये सोने में सुहागा है। अब चलिए जान लेते हैं कि त्रयोदशी तिथि कब से शुरू हो रही है और कब समाप्त हो रही है। तो बता दूं कि त्रयोदशी तिथि शुरू होगा 20 मई को शाम में 4 बजे से त्रयोदशी तिथि शुरू होगा। दिन है सोमवार और त्रयोदशी तिथि समाप्त होगा 21 मई को पाँच बज के इकतालीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद में त्रयोदशी तिथि समाप्त हो जाएगा। प्रदोष व्रत जिस दिन संध्या काल में त्रयोदशी तिथि रहती है उसी दिन किया जाता है। तो अब की बार 20 मई को शाम में त्रयोदशी तिथि है, इसलिए 20 मई को प्रदोष व्रत किया जाएगा। ठीक है, तो अब की बार सोमवार को पड़ा है तो इसका महत्व और बढ़ गया है, इसलिए यह प्रदोष व्रत सोम प्रदोष व्रत कहलाता है। जिसको करने से भगवान भोलेनाथ का विशेष कृपा प्राप्त होता है। तो इस दिन प्रदोष काल का जो समय रहेगा 20 मई को, वो शाम में पाँच बज के छप्पन मिनट से लेकर के और आठ बज के बीस मिनट तक रहेगा। तो इसी समय में भगवान भोलेनाथ का विशेष पूजा अर्चना करें, क्योंकि प्रदोष का जो व्रत है ना वो लोग संतान के लिए करते हैं, क्योंकि जो लोग संतान की कामना करते हैं वो प्रदोष का व्रत करते हैं। और तेरस का जो व्रत है ना वो सुहाग के लिए किया जाता है। वैसे तो भोलेनाथ का व्रत है तो दोनों व्रत तो सेम ही होता है, इसलिए लेकिन प्रदोष का जो व्रत है वो खास करके संतान के लिए किया जाता है और तेरस का जो व्रत है वो अपने सुहाग के लिए, धन संपत्ति के लिए, सुख समृद्धि के लिए किया जाता है। लेकिन प्रदोष का व्रत खास करके संतान के लिए ही किया जाता है। इस दिन हमें सुबह में जल्दी उठ करके अच्छे से घर की साफ़ सफ़ाई करके अपने नित्य कर्मों से निर्मित होकर के स्नान करके साफ़ स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए। उसके बाद सबसे पहले हमें सूर्य भगवान को जल देना चाहिए, क्योंकि सूर्य देव को सुबह में जल दे देने से जो प्रकाश, मतलब कि सुबह में जो प्रकाश निकलता है, अगर उस समय हम जल देते हैं, जो जल से टकरा करके जो प्रकाश हमारे शरीर पे पड़ता है तो उसे रोग दोष ये सबसे परेशानियाँ जो भी होती है, इस सबसे छुटकारा मिल जाता है, सारी परेशानियाँ दूर हो जाती है। इसलिए सबसे पहले सूर्य देव को जितना सुबह हो सके आप लोग जल दे दीजिएगा, क्योंकि सुबह में सूर्य भगवान को जल देने से बहुत अधिक लाभ मिलता है। इसलिए आप लोग सुबह में साढ़े चार बजे से ले कर के और मतलब बारह बजे से पहले पहले तक हमें सूर्य नारायण भगवान की पूजा कर लेनी चाहिए। ऐसे तो जितना सुबह में आप जल दे देते हैं उतना सुबह में ही अच्छा रहता है, तो कोशिश करें कि सुबह में ही हमें जल दे देना चाहिए। इसके बाद आप अपने घर के मंदिर में अच्छे से साफ सफाई करके पूजा कर लें। उसके बाद शाम के समय में प्रदोष काल में भगवान भोलेनाथ की पूजा विधि विधान से करें। भांग, धतूरा, अकवा जो भी आपके पास है तो उससे पूजा कर ले, क्योंकि भगवान भोलेनाथ जो है ना वो अड़भंगी है, वो थोड़े समय में प्रसन्न हो जाते हैं और ज़्यादा में भी प्रसन्न हो जाते हैं। तो जैसी आपकी क्षमता है, जो चीज़ आपके पास में है, उसी से हमें भगवान भोलेनाथ की पूजा करनी है। पूजा करने के बाद अगर आपके आसपास में मंदिर है तो प्रदोष काल में मंदिर में पूजा ज़रूर करें, नहीं तो आप घर में भी कर सकते हैं, ठीक है। और घर में शिव चालीसा, महामृत्युंजय का मंत्र का जाप करें। इसके बाद आप जब पूजा पाठ कर लेते हैं तो अगर आप मीठा भोजन करके व्रत रखते हैं तो मीठा भोजन कर लीजिए, नहीं तो बहुत सारे लोग हैं जो फल फलहार करके रखते हैं, साबूदाना खाते हैं। तो सब किसी के घर का नियम अलग-अलग होता है, तो आप लोग अपने घर का नियम थोड़ा सा देख लीजिएगा। इसके बाद बता दूं कि कोई भी व्रत त्यौहार कीजिएगा तो एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जूठे ब्रश से हमें ब्रश नहीं करना है। व्रत त्यौहार में हमें नए ब्रश खरीद करके रखना चाहिए, उसी से ब्रश करना चाहिए, नहीं तो एक ब्रश आप लोग खरीद करके रख लीजिएगा, कोई भी व्रत त्यौहार कीजिएगा तो उसी से धोइएगा तो और जूठा ब्रश से ना धोए, इस बात का ध्यान रखिए। तो अगर व्रत त्यौहार में दातुन मिल जाता है तब तो सबसे श्रेष्ठ है, नहीं तो आप नया ब्रश से ब्रश कर सकते हैं। और बता दूं कि जो लोग एकादशी का व्रत करते हैं वो प्रदोष का व्रत कैसे करेंगे, तो देखिए एकादशी का व्रत है 19 मई को, दिन है रविवार, तो आप लोग 19 मई को एकादशी का व्रत कीजिएगा। और द्वादशी के दिन, सोमवार के दिन आप लोग पारण के समय में अगर आप सोमवार का व्रत करती हैं तो सोमवार के दिन अन्न ग्रहण ना करें, तुलसी पत्र और या आंवला मुख में डाल करके आप अपना पारण कर सकती है। इसके बाद में आप प्रदोष व्रत रख सकती हैं। तो इसी नियम के साथ में हमें एकादशी और प्रदोष व्रत का व्रत करना है। तो ध्यान से थोड़ा सा वीडियो को सुन लीजिएगा। इसके बाद भगवान भोलेनाथ को अच्छे से पूजा पाठ कर लीजिएगा। भगवान भोलेनाथ को खंडित चावल मत चढ़ाइएगा, दो चार दाना ही अक्षत का चढ़ाइएगा सोमवार के दिन, लेकिन खड़ा चढ़ाइएगा, टूटा हुआ मत चढ़ाइएगा, खंडित मत चढ़ाइएगा। और अगर आप मंदिर में जाते हैं, वहाँ पे अगर माता पार्वती है तो उनको सिंदूर ज़रूर लगाइएगा और वही उंगली अपने मांग में ज़रूर छुआइएगा। नहीं तो अगर आप घर में पूजा कर रही हैं, अगर आपके आसपास में मंदिर नहीं है तो घर में पूजा कर रही हैं तो पूजा करके वही उंगली माता पार्वती के मांग में लगाई है, वही उंगली आप अपने मांग में भी छुआ लीजिएगा। इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि वो माता रानी का प्रसाद होता है, इसलिए माता रानी में से सिंदूर ज़रूर लगाना चाहिए। तो सारी बातें क्लियर हो गई। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था। कैसा लगा ये वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि हर किसी को वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की प्रदोष व्रत से संबंधित संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।